हलो फ्रेंट्स स्वागते आप सुभी का मेरे यूटूब चनल sb medicine में और आज हम बात करेंगे डॉलो काइंड एक्वा इंजेक्शन के बारे में इसके क्या-क्या यूज हैं क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो पूरी जानकर रिख लिए इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूटूब चनल को सब्स्क्राइब नहीं किया हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको हर वीडियो की नोटिपिशिशन मिलती रहें फ्रेंड्स डॉलोगाइंड एक्वाइ इंजेक्शन मेंगाइंड कमपणी का बेस्ट इंजेक्शन है इसकी फ्राइज हैं 26 रुपे 40 पेस है इसका कंपोजिशन है डाइकलोफिनेक्स सोडियम 75 NG ये वनेमल के पेक में होता है इसके जो बेस्ट यूज है वो हैं दर्द को ख़तम करना यानि पेन किलर इंजेक्शन है वो चाहे किसे भी प्रकार का दर्द हो जैसी सरधर्द हो कमर दर्द, घठया का दर्द, हात पेर दर्द, मान सपेशयों का दर्द, जोडों का दर्द, चोट लगी हो या पिर मोच आ गई है, नसों का चडणा, हड़्डियों का दर्द, periods का दर्द, आधी, सभी प्रकार के दर्द में इसका काफी यूस हो जाता है, जहां ये काफी असरदार विज़र्ड देता है, डोलो का एंड एक्यू इंजेक्शन में, एक्यू का मतलब है, एक्यूस बेस, और एक्यूस बेस पे होने के कारण, ये अगर इंजेक्शन हुआ हैं, तो उस दर्द को भी एकम करेगा, या फिर आपके साइटिका का दर्द हैं, तो वहां भी अच्छा वर करता हैं, इसके अलावा भी अगर आपके दातों का दर्द हैं, कान में दर्द हैं, या आपको बुखार हैं, तो वहां भी ये इंजेक्शन लगाए जाता है और अगर आपको पेट में दर्द हैं, माईग्रेन का दर्द हैं, आँखों में सुजन हैं या जलन हैं, या फिर अगर कंदे का दर्द हैं, अगर आपको कोई भी छोटा मोटा कीडा काट गया, जैसे मदमकी या किसी भी छोटा मोटा कीडा अगर आपको काट लिया हैं, तो व पर उस जगे यह बहुत ही अच्छा काम करेगा कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि यह ड्यक्लोफेनेक इंजचन सभी तरह के दर्द को खतम करने का पेस्ट इंजचन के एलवा टेबलेट और जेल में भी मिलता है अगर आप इंजचन नहीं लगाना चाहते हैं तो उस जगे आप टे के साइट इफिक्ट की तो इससे जी गबराना, उल्टी होना, खुजली चलना, इसकीन पर रेसेस आना, डाइरिया या कब जो हो सकता हैं, इसके अलाव भी अगर आपको कोई अधर साइट इफिक्ट नजर आते हैं, तो आप अपने डाक्टर से कंसल्ट करें, तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ योगी, अगर वीडियो अच्छा लगा हैं, तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें, और चनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, तेंक यू